आपको बताने के व्यास जी के तैखाने में 1993 से मुलायम सरकार ने पूजा पाथ बंद करा दिया था जिसके लिए यह आचे का दायर की गई लंबी लडाई के बाद फैसला हिंदूों के पक्ष में आया दो तैखाने खुल चुके हैं और आठ अभी बाकी है लेकिन इस फैसले को हाई कोट में चुनौती देने के लिए मुस्लिम पक्ष तैयार है और इस पर देखिया हमारी खास पेशकश दो खुले आठ बाकी फैसला जहांके काश्या ही काशिते काशी सर्वर प्रकाशिका सा काशी विदिता यें ते प्राप्ता ही काशिका अर्था काशी सभी प्रकाश से प्रकाशिमान है और जो इसे समझता है वो इसे प्राप्त कर सकता है इसका अर्थ है कि काशी महत्रपुल धार्मिक और अध्यात्मिक अस्थल के रूप में प्रतिश्चित है और इसे जानने वाला ही इसके लाप को प्राफ्त कर सकता है। कुछ ऐसा ही हुआ वारणसी में जिला ज़ज के अदालत पे चरही ज्यानगापी के व्यास तैखाने में पूजा के आदेश का अधिकार के मामले में जहां जिला अदालत ने बड़ा फैसला सुनाते हुए हिंदू पक्ष को पूजा करने का अधिकार दे लिया। अब हिंदू पक्ष से आस्ता की जीन मा रहा है और गत्वर्क है। यहां आज पूजा का अधिकार मिल गया हिंदू समाज के जीतर देश के सभी संता धर में हो जीता है। अधिकार में हिंदू समाज के लिए बहुत बाला जीत है। यह इस केस के टर्निंग पॉइंट है, बहुत एतिहासिक ओर्डर है और जो एक सरकार ने अपनी पावर का दूरुपयोग करते हुए हिंदू समाज की पूजा पार्ट रोकी थी, आज कोर्ट में उसको अपनी कलम से रेक्टिफाई किया है और महाँ पे पूजा पार्ट के खाना है, जहां 1993 तक पूजा हुआ करते थी और सोमनाच ब्यास पूजा किया करते थी, लेकिन नवंबर 1993 में बुलायम सिंग यादक की सरकार ने पूजा को बंद करा दिया था और पुजारियों को हटा दिया था, लेकिन मुसलिम पक्ष का ये कहना है कि पूजा करने का वो गलत कहते हैं, वो करते थे लेकिन उसके सबूट में कोई भी जो तो सपोर्ट में कोई सबूट दाखिल ने किया है, कोई सबूट है नहीं उनके पास जो है तो, और करते ही नहीं थे, इसलिए सबूट कहां से कट्टा रहे हैं ये तैखाना अंजुमन इंतिजामिया मस्जुद कमिटी के पास था, अधालत के 17 जनवरी के आधेश के बार डियम ने तैखाने को अपने अधिकार भी लिया एसाई सर्वे के दोरान यहां पर साफ सफाई भी थी, बोर्ट ने डियम को साथ इनके अंदर पूजा पार शुरू करने का नर्दीश दिया काशी विश्वनात्रस पोर्ट की और से अब रोज यहां पूजा अर्चिना होगे बहुत बड़ा दिन है जो 33 साल बाद 1993 से ब्रेकेटिंग करके पूजा बंद कर दिया गया था उस पूजा को प्रारम करने के लिए जिला जजज न आदेश दे दिया है और असपश आदेश दिया है इसमें जो रिसीवर नुक्ट हैं जिला मजिस्टेट और बादी मुकदमा और कासिवसा टस्ट मिल करके इसको पूजा प्रारम करेंगे पूजारी नुक्त करेंगे निमित पूजा करेंगे और साथ दीन के अंदर इस पूजा को प्रारम करा देना है लोहे के ब्रेकेटनिंग को काटते हुए और पूजा प्रारम करा देना है मुसलिम पक्ष ने प्लेस और वर्षिप पैक्ट का हवाला देते हुए याथिका फुख्फारिज करने की मांग दी की लेकिन अदालत ने मुसलिम पक्ष की याथिका को अस्विकार करते हुए हिद्टि पक्ष में पैसला सुनाया में और लेटी वो मंदर परिसरी है और वहां पर पूजा पार्ट हो रही थी जिसको नेवेंबर 1993 में रोका गया हमारे पक्ष में लागू होता है प्लेसेग वर्शी पैट यथा स्थिति मेंटेन करने की बात कहता है और जो 15 अगस 1947 को और नवेंबर 1993 में यथा स्थिति ती उसको रेस्टोर करने की बात हो रही है 1991 तक पूजा हो रही तो पूजा तो होनी चाहिए जी बिलकुल होनी चाहिए बोले के भक्त इस वैसले को आयोध्या राम मत्पिर से चोड़ कर भी देख रहे हैं कह रही है कि बिना शिव के राम की पूजा तो अधूरी रहती है एसलिए अब शिव की पूजा भी हो रही है वकाइदा शुदी करन के बाद ररेश पूजा और रुद्राभी शेख भी होगा अरे भगवान के रुद्रावी शेख से ये पूजापात का गणेश अर्चन से ये पूजापात का शुरुआत होगा और ये बहुत बड़ा सनातन का विजय है अरे आज बहुत वर्सों से राम बैठे और अब शियू का कार्य होगा आज बहुत बड़ा दिन है हिंदू समाज के लिए एक टर्निंग पॉइंट है हम हिंदू समाज के लिए खूसा है अब हिंदू समाज के लिए टर्निंग पॉइंट है फुरी ज्याम बाती मुक्ति के लिए यह एक विगुल विजया शंखनात का विगुल है अब हिंदू पक्षर क्या रहा है कि उपर नमाज पढ़ी जाएगी और नीचे पूजा होगी जबीन को कोट ने हमारा माल लिया देखिए फिर से समझे इस चीजों को अभी ठाने के अंदर पूजा का दिकार मिला है बतलब ये बड़ा हिंदूस्तान में विचितर सेनेरी होगा आने वाले दिनों में कि ऊपरμाज पढ़ी जाएगी और नीचे पूजा होगा नवान पाढ़ होता ता जो वियाजी का परिवार होगाаж पूजा पाढ़ करता रहा है ता खाना उन्प ए कब्जे में था यह जो विरोज हो रहा हो गलत हो रहा है इंडियो पक्ष्टे वकी लिए मानते हैं कि मुस्लिम पक्ष इस फैसले के खिलाफ बड़ी अदालत में अपील कर सकता है और इस मामने में मुस्लिम पक्ष हाई कोट जाने के तैयारी में भी है जिसका कहना है कि 1937 में मुस्लमानों के हक में जो फैसला दिया गया था उसे ओवर्लुक किया गया इस फैसले के बाद मुस्लिम पक्ष में रोश देखा जा रहा है मुस्लिम पक्ष के वकीर ने तो ये तक कह दिया कि सब मिले हुए है चाइस फैसले के बाद शेहर में आवऑद चाहन पर कुछ असर पड़ सकता है सुनिये क्या कहा मुस्लिम बख्ष के वकी है क्या हो सकता है यह आंड आपील न एक एक मेरा काम नहीं नहीं है लोगों से क्या आपील है हमारी कोई अपील नहीं है पहले हम लोग चाहते थे कि सार कामोन वामान काई में रहे अपने लोगों को दबाए रहते थे लेकिन अब हमारी कोई अपिल है भी डियम जा नहीं असल में व्यास जूए का तैखाना ग्यानवयापी के नीचे स्थिक थे एसाई के सर्वे में इस जगह पर ऐसे साक्षी मिले जो ये बताते हैं कि ये मंदिर है ये तैखाना ठीक नंदी के सामने है और ये माना जाता है कि नंदी शिव के सामने ही विराशते हैं 1991 में सोमनाथ व्यास ने ग्यान ग्यापी के जमीन पर मालिकाना हक जताते हुए एक मूल बार किया था और अडालत में सोमनाथ ने भगवान विश्वेश्वर का सखवन कर या ग्यापी की जमीन पर एक टाइचल स्थिक लाफ्टर किया साथ मार्श दोहजार को ग्यास जी का निधर हो गया लेकिन वक्तियों विजे शंकर अस्थूवी आदी विश्वेश्वर के सखवन कर मुकर्माद कर देखी और अब जाकर इस पर ये फैस्ता आया वारणसी से सुशांत बुखर्श्वी के साथ टीम निउस स्टीट वारणसी में आए फैसले को लेकर आयोध्या, मतुरा और हरिद्वार के संथ खुश है जो मानते हैं कि ये फैसला पहले ही आना चाहिए था, सत्यक्वाधिक समय तक चुपाया नहीं ज़ा सकता वारणसी में व्याजी के तहकाने में पूजा का अधिकार मिलने के बाद हिंदू पक्ष में खुशी का माहौल है एउद्धा के संतों ने पूजा का अधिकार मिलने पर अपनी खुशी जटाई है और नो आदेश दे दिया है कि नहीं यहाँ पूजा होती थी पूजा होगी तो पूजा के जो अधिकार मिला वो बहुत अच्छी बात है और यहाँ यही हुआ कि जो सत्त रहा वही सत्त हुआ पूजा होती थी पूजा होगी यह है बहुत ही समझिये कि देश के लिए खुशी का दिन है आज क्योंकि मुगलों का आकरांताओं का आतंक वैदियों का हमारे देश में कभी सम्मान न था न है न कभी रहेगा और उनका समर्थन हमारा देश कभी नहीं करता है जब तत्यों के आधार पर ये सावित हो गया है तो ये बहुत खुशी की बात है वहीं हरिद्वार में भी इस फैसले को लेकर खुशी देखी गई और सादू संतों ने नारे लगाए तो मतुरा में भी सादू संतों ने खुशी वेक्ट की आज ग्यान बापी में जो हमको पूजा का अदगार मिला है हम कोट का बहुत बहुत धन्वाद देंगे बरसों बाद हमें पूजा का अदगार मिला है हिंडू हमें खुशी की लहर है सभी सिवाधिकारियों में खुशी की लहर है आज सुनिम देने कोट का जे भैसला जो हमारे लिए आया भगवान राम के बाद में आज ग्यान बापी में जो हमको पूजा का अधिकार मिला है हमें उम्मीद है आगे भी स्री किस्न की जनम उमी के लिए भी ऐसे अधिकार हमें मिलेंगे तो बड़ी हम कोट का बहुत बहुत धन्वात देते हैं आज मानय उचे न्याले का फैसला के ग्यान बापी में बाफी में हिंदूओं को पूजा का अधिकार जो मिला है वह से नातनियों की जीथ है लंबे समय से सत्यक के लिए हम लोग बहुत बीड़ित थे और अब जाकर एसकी के सर्वे को सच मानते हुए हिंदुओं को वहां पूजा का अधिकार दिया गया है वहीं महारा अजीमा दालत के फैसले के बाद डीम और डी आईजी ने सुरक्षा कुले कर बैठक की अधिकार दिया है अजी आडर आया है अभी उसमें कोई आगे की करवाई की जाएगी है और यतावत कानून रखा जाएगा इसके लिए सभी इंदुबाद जामाद इस फैसले को लेकर जाएं हिंदु पक्ष खुश है तो मुस्लिम पक्ष इस फैसले को हाईपोर्ट में चुनोती देने की तैयारी में है जो एसाई के सर्वे पर भी पहले अतराज जता चुका है वारांसी सर्शुशान्त मुखर्जी के साथ की इंदुशिस्टी